दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं सामाजिक और धार्मिक आंदोलन से संबंधित टॉप 60 क्वेश्चन आंसर्स। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन अभी तक अलग-अलग एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुके हैं। आप चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। 60 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, राजा राम मोहन रॉय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको आंसर पता है कमेंट बॉक्स में जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 1828 में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन आता है, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया? कूका आंदोलन को किसने संगठित किया दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, गुरु राम सिंह जी ने, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था। तो देखिए, स्वामी दयानंद सरस्वती का दोस्तों मूल नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मूल शंकर, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री का correct answer. Question number four आता है, भारत में दास प्रथा कब अवैध घोषित किया गया? दोस्तों, भारत में दास प्रथा को अवैध घोषित किया गया था 1843 में, 1843 में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन आता है, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम था। देखिए, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम था दोस्तों, बिल्कुल सही है, नरेंद्र नाथ दत्त, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे आप ये 7000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है इसको परचेज कर सकते हैं। इसमें कंप्लीट GK मिल जाएगी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, Economics, इसमें कंप्लीट साइंस मिल जाएगी, करंट अफेयर कंप्लीट मिल जाएगा, कंप्यूटर भी मिल जाएगा। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये अभी वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल रही है, इसके प्राइस बढ़ने वाले हैं, वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ की ये हो जाएगी। और इसको आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके ले सकते हैं। वैसे मैंने इस PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, वहाँ से भी आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन कह रहा है, आर्य समाज किसके विरुद्ध है? दोस्तों आर्य समाज किसके विरुद्ध है? धार्मिक अनुष्ठान व मूर्ति पूजा के, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों सातवां क्वेश्चन आता है, किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? दोस्तों किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, राजा राम मोहन रॉय इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि सातवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों आठवां क्वेश्चन आता है, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था।
दोस्तों वहां भी आंदोलन का मुख्य केंद्र था पटना, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या की गई, तो ये व्याख्या दोस्तों किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए वेदों में संपूर्ण सच्चाई है, यह व्याख्या स्वामी दयानंद सरस्वती जी द्वारा की गई, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है दसवां, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल निमांकित में किसके लिए समर्पित है? तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वामी विवेकानंद जी के लिए, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, शरद सरदा मणि कौन थी? दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, ये रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ग्यारहवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बारहवां क्वेश्चन आता है, दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है। देखिए दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है दोस्तों आर्य समाज, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की किस वर्ष में? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 1896 में, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर डी हो जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, राधा स्वामी सत्संग के संस्थापक कौन थे? राधा स्वामी सत्संग के दोस्तों संस्थापक कौन थे? बिल्कुल शिवदयाल साहब, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर बी रहेगा। अगर आपको ये सेशन पसंद आए और जो कलेक्शन है दोस्तों सिक्सटी क्वेश्चंस का ये ये आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक तो आप करेंगे ही, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक भी शेयर कर देना। और Topic Wise GK अगर आप कंप्लीट कवर करना चाहते हैं इसी प्रकार से, तो मैंने Playlist बना रखी है topic wise GK, topic wise science, topic wise आपकी करंट अफेयर, और उन सबके Playlist में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist के लिंक दे रखे हैं, वहां से आप वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? दोस्तों देव समाज का संस्थापक था बिल्कुल शिव नारायण अग्निहोत्री, यानी कि पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? दोस्तों प्रार्थना समाज के संस्थापक थे बिल्कुल आत्माराम पांडुरंग, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर डी हो जाएगा। आपका सत्रहवां क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया? दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर बताइए। सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता को प्रभावित किया था दोस्तों शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों अट्ठारहवां क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी की महानतम पारसी समाज सुधारक थे। तो उन्नीसवीं सदी के महानतम पारसी समाज सुधारक कौन थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बहरमजी एम मालाबारी, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? डी हो जाएगा।
उन्नीसवां क्वेश्चन आता है, किसे भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? देखिए, भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है दोस्तों राजा राम मोहन राय को, यानी कि उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आता है, निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का आ, समर्थन किया? तो शुद्धि आंदोलन का समर्थन दोस्तों किसने किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आर्य समाज ने, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आता है, निम्न में से किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? दोस्तों इक्कीसवां question very very important mark कर लेना, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आता है, वेदों की ओर लौटो यह नारा किसने दिया था? दोस्तों वेदों की ओर लौटो यह नारा दिया था दयानंद सरस्वती जी ने, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का भी राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन आता है, फारसी साप्ताहिक मिरात उल अखबार को प्रकाशित कर, आ, करते थे, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये प्रकाशित करते थे राजा राम मोहन रॉय जी, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, 24 आता है, ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है, एक स्वरवाद, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों पच्चीसवां क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी के उत्तर में नव हिंदुत्व यानी कि न्यू हिंदुज्म के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्वामी विवेकानंद जी, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। छब्बीसवां क्वेश्चन आता है, 1815 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राम मोहन रॉय, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसके प्रेरणा के फलस्वरूप हुई? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा केशव चंद्र सेन के द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा सत्ताईसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। अट्ठाईसवां क्वेश्चन आता है, राजा राममोहन रॉय का जन्म कहाँ हुआ था? राजा राममोहन रॉय का जन्म दोस्तों राधानगर बर्धमान जिला में हुआ था, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उनतीसवां क्वेश्चन है, किसे आधुनिक भारत का जनक कहते हैं?
दोस्तों आधुनिक भारत का जनक किसे कहा जाता है? तो राजा राम मोहन रॉय को ही कहा जाता है। ठीक है, right answer is option C, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, स्वामी विवेकानंद किस स्थान पर हुए सम्मेलन से प्रसिद्ध हुए थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा शिकागो के, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई थी? तो देखिए भारत में दोस्तों अंग्रेजी शिक्षा को लागू करने वाला कौन था? विलियम बेंटिक, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा इकतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। बत्तीसवां क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना दोस्तों ये की थी विवेकानंद जी ने, यानी कि बत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तैंतीसवां क्वेश्चन आता है, 1873 ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ज्योतिबा फुले द्वारा, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आता है, थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहां अपना मुख्य कार्यालय स्थापित किया? तो चौंतीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1882 अडियार में, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है भाई। पैंतीसवां क्वेश्चन है, अलीगढ़ में स्थित मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को किसने स्थापित किया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बिल्कुल सही है, सैयद अहमद खान है, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा पैंतीसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वर्ष 1829 ईस्वी में सती प्रथा का उन्मूलन यानी कि खत्म करने किसके द्वारा किया गया था खत्म? तो ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा छत्तीसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। सैंतीसवां क्वेश्चन आता है, मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजा राम मोहन रॉय द्वारा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा सैंतीसवें क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। अड़तीसवां क्वेश्चन आता है, धर्म सभा 1829 से 30 के संस्थापक कौन थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राधाकांत देव, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा अड़तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, युवा बांग्ला आंदोलन यानी कि यंग बंगाल मूवमेंट के नेता कौन थे? तो 39 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, हेनरी विलियम डेरोजियो, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर 40 है, 19वीं सदी में ज्योतिबा फुले के सत्यशोधक समाज ने क्या प्रयास किया था?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दम्भी ब्राह्मणों तथा उनके अव, अवसरवादी धर्म ग्रंथों के नीचे जाति की रक्षा। ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा भाई, ये आपको याद रखना है चालीसवें क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन आता है, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है दयानंद सरस्वती, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 42 है, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? तो महाराष्ट्र का दोस्तों सुकरात किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महादेव गोविंद रानाडे, यानी कि right answer is option D, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों सैयद अहमद खान ने की, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 43 का। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में 19वीं सदी का पुनर्जागरण निम्नलिखित में से किस वर्ग तक सीमित था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उच्च मध्य वर्ग तक, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा चवालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राजा राम मोहन रॉय और डेविस हेयर निम्नलिखित की स्थापना से जुड़े हुए थे। तो किसकी स्थापना से जुड़े हुए थे दोस्तों ये? ये थे हिंदू कॉलेज की स्थापना से जुड़े हुए, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर ए करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, तुहफात अल मोहो मोइनुद्दीन के रचनाकार है कौन है दोस्तों, ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा रामा मोहन रॉय, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 46 का। 47 क्या कह रहा है कि 19वीं सदी के धर्म एवं समाज सुधारक आंदोलनों ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, इसमें पहला ऑप्शन सही है, बुद्धिजीवी और नगरीय उच्च जातियां, ठीक है, यानी कि फर्स्ट और सेकंड राइट आंसर रहेगा। तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी वाला ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बनता है, तहजीब उल अखलाक के रचनाकार कौन है? तो तहजीब उल अखलाक के आ, दोस्तों जो रचनाकार है वो कौन है? सैयद अहमद खां, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? राजा राम मोहन रॉय, आई थिंक ये रिपीट हो गया, डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 आता है, निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? तो देखिए सबसे पहले आ, इन सभी कॉलेज में से अगर बात की जाए तो दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई थी, यानी कि पचासवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 51 है, इनमें से किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तकें लिखी हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वामी विवेकानंद जी ने, यानी कि इक्यावनवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बावनवा क्वेश्चन आता है, शारदा अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस के अंतर्गत लड़कियों, लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रम कितनी निर्धारित की गई थी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चौदह लड़कियों की और लड़कों की अट्ठारह, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 52 का। 53 आता है, बाल विवाह प्रथा को नियंत्रित करने हेतु अठारह सौ बहत्तर के सिविल मैरिज एक्ट ने लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र निर्धारित किया। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर वही 14 वर्ष हो जाएगा, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा 53 का। ये कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं भाई ये क्वेश्चंस। 54 आता है, महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी कहा जाता है? आप खुद भी ट्राई करिए, क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? तो लोकहितवादी दोस्तों कहा जाता है किसे? बिल्कुल सही है, गोपाल हरि देशमुख को, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, चौवनवे क्वेश्चन का राइट आंसर। पचपनवा क्वेश्चन कह रहा है कि राजा राम मोहन रॉय के इंग्लैंड जाने के पश्चात किसने ब्रह्म समाज की बागडोर संभाली? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल रामचंद्र विद्या वाग, वागिस ने, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। छप्पनवा क्वेश्चन है, राजा राम मोहन रॉय किससे संबंधित नहीं है? ध्यान से समझिएगा किससे संबंधित नहीं है। तो विधवा पुनर्विवाह से संबंधित भी है, ये सती प्रथा से भी है, अंग्रेजी शिक्षा से भी है, संस्कृत शिक्षा से नहीं है दोस्तों, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी हो जाएगा। और देखिए इनसे संबंधित ना ये तीनों क्वेश्चन अलग-अलग करके भी पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। 57 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राजा राम मोहन रॉय ने अपने साधारण काम की खातिर भारतीय इतिहास में अपनी पहचान बनाई, उनका मुख्य काम इस दिशा में था। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर क्या है? समाज सुधार, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 57 का। 58 आता है, किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनके अलग होकर एक आमूल परिवर्तनवादी आंदोलन जिसका नाम आत्मसम्मान आंदोलन था चलाने वाले कौन थे? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही ईवी रामास्वामी नायकर, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा 58 का भाई। अगला क्वेश्चन आता है, देवबंद आंदोलन से जुड़े उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अबुल कलाम आजाद जी, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 59 का, ठीक है।
अब एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताएंगे जो कि इसी वीडियो से है और ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई थी? तो मैं आशा करता हूं कि इस क्वेश्चन का आंसर 100% स्टूडेंट करेक्ट बताएंगे। तो फटाफट आंसर बताइए और ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप लोगों ने ये 7000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF को परचेज करना है दोस्तों, तो जब तक इसके प्राइस 150 है तब तक कर लीजिए, क्योंकि 175 इसके प्राइस आपको दिखने स्टार्ट हो जाएंगे एक दो दिन में। और इसमें आपको complete history, geography, polity, economics मिल जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मिल जाता है और करंट अफेयर कंप्लीट है और कंप्यूटर भी कंप्लीट है। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, SSC, CGL, CHSL, SSC, GD, railway किसी एग्जाम, एग्जाम की या टीचिंग के किसी भी एग्जाम की, तो आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। और हाँ, आप इन सभी PDF को अलग-अलग से भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है या वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके आप ये PDF परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।